किसान के लिए लगब तीन लाख रुपे उसका स्टार्टिंग में खर्चाता है रहबेट्स पलस केज यह से केज बने होते हैं फीडर बॉक्स होते हैं सर कुछ वाटर स्निपल लगी होती है उसके अलावा किसान का कोई ज्यादा खर्च नहीं आता लाख रुपे उसके सैड के ओपर खर्चाता है लाख से लाख वीश जार के आसपास लगब चार सड़े चा सढ़े 300 बच्चा वो निकालती है हमारी अवरेज के हिसाब से एक फीमेल से लगब बग 5 बच्चों की अवरेज निकलती है इंटू 70 करते हैं तो लगब बग 3,22 उसका निकलता है सदे 322 नबबे दिन में बिकने के वो लाइक होता है लगबग पोने 2-2 केजी का उसका वजन हो जाता है जो कि मार्किट में लगबग 1,40,000 के आसपास का सेल होता है वो हमारे हिसाब से जो हम किसान को एगरिमेंट देते हैं लगबग हर 45 जन में उसका जो प्रोडक्शन त्यार होता है 1,40,000 के आसपास का सेल करता है हम उसमें लगबग 50-60% एक्सपेंस उसका मानते हैं जिस लाइक कि वो दाना खिलाता है या कोई मैडेसंस है या उसमें से कुछ मोटेलिटी हो जाती है या फिर उसको हमारे पास छोड़ के जाने का ट्रांस्पोर्टिंग लगता है उसको जो हम एवरेज निकाल के देते हैं किसान को लगबग 25-30,000 का महीने का एक एवरेज हम निकाल के देते हैं कि डेफिनेट उसको प्रोफिट आता है क्या होता है कि जैसे ये पूरा हमारा फिमेल का रहता है पूरा लाइन इधर में सर मेल का रहता है सोरज निकलने से पहले हम एक अच्छा टाइम मानते हैं क्रोसिंग के लिए जैसे कि ये फिमेल जो होता है तो फिमेल को उठाके हमें मेल के दोर में हमें डालना पड़ता है मैं थोड़ा प्रैक्टिकली दिखा भी देता हूं आपको जिस टाई कि ये फिमेल होता है तो हमें मेल के दोर में इसको डालना पड़ता है सर क्रोशिंग के लिए जो बच्चे देने का ताइम होता है Charl alleá ठाइच से 32 बच्छ दिन का ताइम रहता है इसमितफी आज ज हम सभी रगलते हैं उसको जैसे की वर्षीम हो गया जीका हो गया सेकेंड एक एजूलूसन करके ग्रास आता है रैबिट के लिए वो काफी अच्छा और प्रोटिन्स वाला मलब हराचारा हम बोलते हैं उसको दाने में जैसे नॉर्मल दाना होता है तो घर पे ही ग्रेंड हो जाता है कि जैसे मक्का हो गया सोअबिन का खल हो गया सर्सू का खल हो गया अपना गेहों का चोकर हो जाता है जाओं हो जाता है तो यह राइस पोलिस जैसे हो गया फैट के लिए यह सब चिजे हम मिलाते हैं और दाने में डालते हैं इसका एक तो कोस्टिंग वाइज किसान को अच्छा रहता है कि बीसक है इक तो हम मीठ के लिए 50 को सेल करते हैं प्लस जासे गोवरमेट के लिए ऑंसर से मिघे को सपलाइ करते हैं जितने अपना योश्टी जोती है अगरी कोजाश इन इस दिंश्टी उती है वच्छिन डिपार्net में वेज़दें उनमें दौ Excellence Gelig आगक ये बहुत जादा वेक्षिनेशन्स की ये जिए नहीं होती है इसका जो मीट जो होता है इसके अंदर केस्ट्रोल जो है वो जीरो परसेंट होता है जैसे पॉल्ट्री को भी हम क्मबेरेजन करते हैं इस बिजनस के साथ उसमें 64 डीजी जोती है रेबिट फार्मिंग के अंदर कोई ऐसी बिमारी नहीं है पलस जो फैट है रेबिट मीट के अंदर कोई फैट नहीं है जो हार्ट पेशेंट है उसके लिए मीट इसका काफी अच्छा माना गया है सर देखिए दोनों चीज मैंने इसमें देखी है कंप्यूटर एजुकेशन में भी और फार्मिंग में भी फार्मिंग में रेबिट फार्मिंग में मुझे काफी अच्छा लगा पलस प्रोफिटेवल भी मेरे को ये बिजनस उससे कहीं जादा गुना अच्छा लगा मैं रेबिट फार्मिंग से बहुत अच्छा प्रोग्रेस किया हूँ, मैंने जमीन भी अपना परचेज किया है, कुछ गाड़ी भी मैंने जोड़ा है, सहर में मैंने मकान भी लिया है, तो एक दो चीजे मैंने बहुत अच्छी मलब रेबिट फार्मिंग से किया है